नमस्कार, Capital TV Bihar के खास प्रोग्राम 2 took में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो 2 took में हम आज बात करेंगे कि बिहार के यादव किसके साथ। देखिए, पूर्णिया में जो आज वोटिंग हुई है वो क्या बतलाती है, उसका संदेशा क्या है और क्या उस संदेशे के बाद तेजस्वी यादव बेचैन हैं, परेशान हैं, उनके होश उड़े हुए हैं। इतनी ज़बरदस्त कैंपेनिंग, दो दो दिन तक कैंप करना, दो दर्जन से ज़्यादा विधायक मधेपुरा में, ये कहना कि आप एनडीए तक को वोट दे सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद पप्पू यादव के पक्ष में अगर यादवों की गोलबंदी पूर्णिया में हुई तो इसका मतलब, इसके सियासी मायने समझने होंगे तेजस्वी यादव को। क्या वो एकाधिकार खत्म हो रहा है तेजस्वी यादव और लालू यादव का, जो यादव वोटों पर कभी हुआ करता था? क्या यादव भी अपने हिसाब से वोटिंग कर रहे हैं? जहां पर यादव प्रत्याशी हैं वहां पर किसी भी दल का हो वो उसको वोट कर रहे हैं। और जो यादव वोटर की ट्रांसफर की जो बात कही जाती थी लालू प्रसाद, आरजेडी और तेजस्वी यादव के चलते, वो ट्रांसफर क्या हो रहा है? अगर ऐसा होता तो फिर बीमा भारती का इतना बुरा हाल पूर्णिया में नहीं होता। अभी तक की जो खबरें हैं वो यही है कि यादवों ने एक मुश्त वोट दिया है पप्पू यादव को। तो ये संदेशा पूरे बिहार में जाना है, ये पूर्णिया तक ही सीमित नहीं रहेगा। और इसका जो विश्लेषण होगा तो उसमें ये बातें भी आएगी कि ऐसी क्या वजह थी कि पप्पू यादव को पूर्णिया में तेजस्वी यादव ने इग्नोर किया और पूर्णिया के यादवों ने पूरे बिहार के यादवों को क्या संदेशा दिया। कहा यही जा रहा था कि यादव बिरादरी में गुस्सा है, पप्पू यादव के साथ जो हुआ पूर्णिया में उससे यादव बिरादरी में गुस्सा है। देखिए, सिंपैथी हर बिरादरी में थी, लेकिन यादवों में गुस्सा ज़्यादा था कि पप्पू यादव के साथ थोड़ा अति हो गया। क्या सिवान में फिर हिना साहब के साथ जो होगा वो भी तेजस्वी यादव की टेंशन को बढ़ाएगा? तो ये बात जब उठती है तो my samikaran के भविष्य पर भी उंगली उठती है कि जो my samikaran बना था, जो राजद की बुनियाद थी, वो पूरी तरह से दरक गई है क्या? क्या लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव की जो ताकत होती थी माई, वो उसकी बात नहीं सुन रहा है या हो क्या रहा है? आखिर पूर्णिया के यादवों ने क्यों एक मुश्त वोट दे दिया पप्पू यादव को और तेजस्वी यादव के लाख कहने के बावजूद बीमा भारती को उसका वो परसेंटेज नहीं मिला जो मिलना चाहिए था?
इसका मतलब है कि एक डिसीजन यादव बिरादरी खुद ले रहा है, ना कि वो एक फरमान मान रहा है लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव की, कि वो जहां कह देंगे यादव का वोट वहीं चला जाएगा। ये दिन चले गए, वो दौर चला गया। तो अपने हिसाब से यादव बिरादरी सोच रही है और पूर्णिया का संदेशा पूरे बिहार में गया है। और चुनाव के बाद जब चीज़ें और सामने आएगी तो विधानसभा चुनाव के समय भी ये बात जरूर कही जाएगी कि क्या माई आज के तारीख में भी तेजस्वी यादव के साथ है, क्योंकि टेस्ट अभी सिवान में भी होना है। पूर्णिया में तो वाई का टेस्ट हो गया, अब सिवान में जो है एम का टेस्ट होना है कि वो क्या करता है, क्या वो अवध बिहारी चौधरी को वोट करता है या फिर हिना साहब के साथ जाता है। तो वहाँ भी वोट पड़ ही जाएंगे, जैसा कि पूर्णिया में आज पड़ा है। तो माई को लेकर जो मिथक है वो मिथक पूर्णिया ने बहुत हद तक तोड़ा है और तेजस्वी यादव के लिए ये एक अच्छी खबर नहीं है। तो दो टूक कहें कि बहुत सावधान होने की ज़रूरत है तेजस्वी यादव को, और ये समझने की ज़रूरत है कि दौर बदला है तो बहुत चीज़ बदलने की ज़रूरत है। अगर पुराने दौर की जो चीज़ें थी अगर उसी को अगर सत्य मान लिया जाएगा तो फिर धोखा हो जाएगा, जो धोखा पूर्णिया में हुआ। एक और कहानी हुई बिहार में आज। सीएम थे आज प्रधानमंत्री की सभा में Munger में, अररिया नहीं गए लेकिन Munger गए। Munger से उनके खासम खास lalansingh चुनाव लड़ रहे हैं। बीच में हो रहा था कि हुआ भी कि पीएम की सभा में अब सीएम नहीं जाएंगे, क्योंकि बहुत दूसरी कहानियां सब हो जाती है। तो बहुत दिल्ली से लेकर पटना तक बहुत सारे विश्लेषण हुए, बहुत सारी चीज़ें हुई कि मैसेज क्या जाएगा, एनडीए की एकता पर प्रभाव पड़ेगा और जेडीयू के कार्यकर्ता बहुत नाराज़ हो रहे हैं, वो बीजेपी को वोट नहीं करेंगे, एलजेपी को वोट नहीं करेंगे, ये तमाम चीज़ें हुई। लेकिन आज जब प्रधानमंत्री की मीटिंग में वो गए, Munger गए, तो बहुत चीज़ें साफ हुई। लेकिन एक सवाल साथ साथ उठ गया कि अगर Munger गए मुख्यमंत्री तो अररिया क्यों नहीं गए। तो बात जो सामने आ रही है, बात यही है कि lalansingh का इतना दबाव था दोनों तरफ, एक तरफ आग्रह था और एक तरफ दबाव था, और आग्रह और दबाव के बीच दोनों बड़े नेता Munger की सभा में थे, nitishkumar भी थे और नरेंद्र मोदी भी थे। तो ये आग्रह और दबाव की जो राजनीति हुई Munger में, वो तीसरे और चौथे चरण के लिए तो अच्छी हुई, लेकिन जो केमिस्ट्री आगे बढ़नी है वो लगातार बढ़ेगी या Munger तक खत्म हो जाएगी, ये एक सवाल लोग उठा रहे हैं। क्या इसके बाद की सभाओं में भी मुख्यमंत्री जाएंगे या फिर Munger तक ही और lalansingh तक ही सीमित रहेंगे प्रधानमंत्री के साथ उनका दौरा, उनकी सभा?
तो देखिए, फिर प्रोग्राम बनेगा प्रधानमंत्री का तो साफ होगा, लेकिन अररिया नहीं जाना और Munger आना, ये यही बतलाता है कि ये आग्रह और दबाव की राजनीति का प्रतिफल था कि एक साथ दिखे नरेंद्र मोदी। Munger की सभा में nitishkumar भी थे और अररिया के सभा में nitishkumar नहीं गए, वहाँ बीजेपी के प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं। तो कहानी अभी बहुत आगे बढ़नी है, ये तालमेल वाली, केमिस्ट्री वाली, लेकिन दो टूक कहें तो पूर्णिया का संदेशा जो है वो तेजस्वी यादव के लिए बेचैन करने वाला है। और अगर आग्रह और दबाव ना होता तो शायद आज Munger की सभा में भी nitishkumar नहीं होते, केवल प्रधानमंत्री ही बोलते और lalansingh तो वहाँ प्रत्याशी है। तो देखिए कहानी और चीज़ें कैसे आगे बढ़ती है, लेकिन एनडीए में जो एक एक चाल और बिसात बिछाई जा रही है, महागठबंधन के लोग उस पर बारीक नज़र रखे हुए हैं। एक जो होता है ना ऑटो फायदा मिलना, वो महागठबंधन को मिल रहा है, लेकिन चीज़ें और बदलेगी जैसी उम्मीद एनडीए के नेता कर रहे हैं। आप देखते रहिए Capital TV Bihar। आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत शुक्रिया।